सो ही गाईज स्वागत है आपका अपने चैनल गौसेवी सुमन में तो चलिए आज बात करते हैं डिप्रेशन की दुनिया की जी आप लोग सोच रहोंगे की पता नहीं रियक्षन क्यों नहीं आया तो एक्चली मैं इसको देखके खुदी डिप्रेशन में चली जाती हूं मैं चो के लिए लेकिन बहुत बत्तमीज है और उसने क्या किया कि पहले तो वो अपनी मा के बाल खीच रहा था जोर जोर से जब कि वो बोल रही थी छोड़ दे विहान चोड़ दे पर नहीं उससे भी बाज नहीं आया फिर बालों को मूँ में डालके बैड़ गया और यह खु अच्छा बात करें उसके बात की जब भी उस जब उस बच्चे ने नहीं छोड़ा ना तो उसने क्या किया खड़ा हो के सीधा लात मारी अपनी ममी के मूँ पे उसको गुसा तो आया होगा लेकिन उसने कुछ बोलानी फिर भी वो अपनी जो है वीडियो को कंटीनू करती र नहीं है और एक्च्छी बच्चे की भी गलती है नहीं जैसा बच्चे को शुरू से बनाओगे ना वो वैसा ही बनेगा अब मैं आपको यहां की बात बताती हूं हमारे यहां पड़ोस में एक लड़का है एक्च्छी अब तो वो बड़ा हो गया पहले वो छोटा था तो व माही लाड़ लाड़ में बच्चे को जो है मना नहीं कि और आज का वो टाइम है कि वो अपने माबाप को अच्छे से मारता पेड़ता इवन घर से निकाल देता है तो यह कहना अपने हाथ में होता है जैसा आप बच्चे को बनाओगे वैसा बनेगा और उसके अंदर वो ड बड़ा होके तुझे ऐसे ही मारे कुटे गई फिर बात कर लेते हैं इसकी थर्ड वीडियो की जिसमें यह अपनी मा के ओपर फिर दुबारा से ब्लेम लगा रही थी कि मेरी मा तो ऐसे ऐसे मेरी बेजती करती है लोगों को पड़ोस में मेरी बुराई कर रही थी कि मैं तो अच्छी भली वहां से आई थी अपने बड़े बेटे के घर से यहां के बिमार हो गई तो वाक्य में वो यहीं आके बिमार हुई है वो तो ठीक करके भेज देते हैं लेकिन यहां पे जो जितने गंदगी जितने कीड़े अन हाइजीन जितना यह रखती है उसी की वज़े स जो है वाश रूम जाते हैं फिर मम्मी भी चली जाती तो उसी वज़े से मम्मी को हो जाता है तो क्या सारा दिन पापा जी वाश रूम में बैठे रहते तू नहीं जाती या तेरा बच्चा नहीं जाता और फिर उसके बाद तुम उसको क्लीन भी नहीं करते तो इसलिए इस का बच्चा इतनी बत्तमिजी कर रहता ना उसको देखके एक बार तो मैं भी शोक रह गई थी कि यह कैसी मा है कि अपने बच्चे को रोक नहीं रीकिये कैसे बत्तमिजी कर रहा है बाद जो इसने लास्ट में लाइन बोली वाक्या में मतलब सबको पता लगते कि एक attention seeker है इसको जो है attention चाहिए लोगों से ठीक इसने बोला कि देखो मैंने अपने बेटे को कितनी अच्छे संसकार दिये हैं देख रहे हो ना है ना ऐसे बोला मतलब इतनी बत्तम ही जो रहा था इसको पता है कि इसके बच्चा इसको वीडियो में मार रहा और उसके बाद य बोला है तुमारे लिए कि वो यहां के बिमार हो गई थी इतने कीडे वाले घर में इतने गंदे घर में जहां कि बिस्तरे भी इतने गंदे होते हैं तो मारी मा का उपर वाला घर भी इतना गंद है तो लोगों ने काफी सारे सो कमेंट्स किये थे जो कि इस से बरदाश नही हुए हैं और इसमें भी जो जो कमेंट्स आएंगे क्योंकि काफी लोगों को ने इसने ब्लोग किया हुए और देखो ये रेक्शन वीडियो तो देखती जरूर है और इसको पता भी लगता है कि लोग मेरे बारे में क्या बोल रहे तो इसलिए कमेंट वीडियो लाना बहुत ज़रूरी हो जाता है ताकि इसको पता लगे कि लोग इसके बारे में और क्या सोचते हैं तो प्लीज कमेंट करना बिलकुल न भूलें और वीडियो को जादा से जादा लाइक करें शियर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें सब बाई मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू रियक्शन वीडियो में बाई